हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रियंका और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains Hindi Medium पर। Magnet Brains Hindi Medium पर आपको मिलते हैं सिक्स से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के हाई क्वालिटी कंटेंट। इसके साथ ही Magnet Brains Hindi Medium आपको प्रोवाइड कराता है ना सिर्फ सीबीएसई बोर्ड बल्कि अदर स्टेट्स बोर्ड जैसे कि MP board, UP board, Delhi board, Bihar board, Rajasthan board जैसे बोर्ड्स के भी फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज। और ये सभी कोर्सेज आपको मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब कि आपको इसके लिए किसी भी तरह की कोई भी पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए इसी जानकारी के साथ शुरू करते हैं आज की क्लास। और आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो हम पढ़ने वाले हैं हमारा पाठ बारह जिसका नाम है कुछ प्राकृतिक परिघटनाएँ। इस पाठ का पाठ परिचय हम देख चुके हैं, साथ ही इसके दो टॉपिक्स भी हम कर चुके हैं। तो हम आज क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ेंगे इसके दो टॉपिक्स। पहला है आवेशों के प्रकार तथा इनकी anyon kriya और दूसरा है आवेश का स्थानांतरण। तो आज हम आवेश के बारे में पढ़ेंगे। उस दिन हमने तड़ित के बारे में पढ़ा था। तो आवेश का जो, आवेश के प्रकार कौन से होते हैं, उनकी anyon kriya क्या होती है, आज हम ये जानेंगे। और साथ ही हम आवेश का स्थानांतरण कैसे होता है इसको भी समझेंगे। तो चलिए बिना देरी करे फटाफट से टॉपिक की तरफ चलते हैं। लेकिन उससे पहले आपको करना है एक छोटा सा काम कि जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर देना है और अपने सभी दोस्त, सभी क्लासमेट्स को फटाफट से शेयर भी कर देना है, ठीक है। तो जल्दी से आप लाइक और शेयर करके आइए, मैं चलती हूँ टॉपिक की तरफ। तो देखिए हमारे पास टॉपिक में सबसे पहले एक क्रियाकलाप आ जाती है। इस क्रियाकलाप के द्वारा हम क्या समझेंगे, इस क्रियाकलाप के द्वारा हम जानेंगे कि आवेश के प्रकार क्या हैं और उनके बीच में किस प्रकार की anyon kriya होती है। तो देखिए पहले तो हमको क्या करना है, <clears throat> दो गुब्बारे फुलाइए, इन्हें इस प्रकार लटकाइए कि ये एक दूसरे को स्पर्श ना करें। दोनों गुब्बारों को किसी ऊनी कपड़े से रगड़िए और छोड़ दीजिए। आप क्या देखते हैं? अब देखो हमने किया क्या है इसमें कि हमको ऐसे दो क्या ले लेने हैं, गुब्बारे ले लेने हैं, ठीक है। और फिर इसको हमें क्या करना है, कुछ इस तरह से कील लगा करके, या कील अगर है तो उसमें इस तरह से क्या करना है, इनको नीचे लटका लेना है। अब इनको हमें आवेशित करना पड़ेगा और आवेशित करने के लिए हम क्या करेंगे, हम इनको किसी ऊनी कपड़े से रगड़ेंगे, जिससे क्या होगा, इनमें आवेश उत्पन्न होगा। और जब हम आवेश उत्पन्न करेंगे तो फिर क्या होगा, उनको आवेश उत्पन्न करने के बाद छोड़ दो ऐसे ही, और फिर ऑब्जर्व करो, देखो कि क्या चीजें देखने को हमें मिल रही हैं।
आइए अब हम इस क्रियाकलाप को पेन के बेकार रिफिलों के साथ दोहराएं। एक रिफिल को पॉलीथीन से रगड़िए। कांच के ग्लास को स्टैंड की भांति उपयोग करते हुए इसे ग्लास में रखिए। दूसरी रिफिल को पॉलीथीन से रगड़िए तथा इसे आवेशित रिफिल के निकट लाइए। सावधान रहिए, रिफिल का आवेशित सिरा अपने हाथों से ना छुएं। अब जिस प्रकार से हमने यहाँ पर जब किया तो हमने देखा कि जब ये आवेशित हो जाते हैं तो भाई दो तरह की क्रियाएं हमें देखने को मिल सकती हैं। या तो ये क्या करेगा, आकर्षित या फिर प्रतिकर्षित। ठीक है, हमें दो तरह की क्रियाएं देखने को मिलेंगी। यहां पर हम क्या देख रहे हैं कि जब हमने दोनों को ही ऊन से, ठीक है, अगर हम सिर्फ एक को आवेशित करते और दूसरे को नहीं करते तो क्या होता, दोनों के आवेश अलग-अलग होते। लेकिन हमने क्या किया, हमने दोनों को समान चीज से, मतलब दोनों को ही ऊन से क्या करके रगड़ करके आवेशित कर दिया। तो जब दोनों ही आवेशित हो गए तो उनमें क्या समान आवेश होगा। तो जब समान आवेश इन दोनों में है तो ये दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे, मतलब कि यहाँ पर रिपल्शन फोर्स काम करेगा, है ना, प्रतिकर्षण होगा। तो देखो समान आवेश एक दूसरे को क्या करता है, प्रतिकर्षित करता है, एक दूसरे से दूर जाता है। तो अभी ये बलून्स जो थे, गुब्बारे जो थे यहाँ पे साथ साथ थे, अब ये कैसे हो रहे हैं, एक दूसरे से दूर हो रहे हैं, क्योंकि दोनों में समान आवेश है और समान आवेश होने की वजह से क्या हो रहा है, यहाँ पर प्रतिकर्षण हो रहा है। ठीक है, तो ये हो गया यहाँ पे। ये तो इन्होंने एक एग्जाम्पल से समझाया। अब वो बोल रहे हैं कि एक और बार यही हम क्रियाकलाप को दोहराएंगे, बस हम क्या करेंगे, अभी हमने गुब्बारे लिए थे, अब हम इसको चेंज कर देंगे किसमें, इसको हम चेंज कर देते हैं रिफिल के साथ, है ना, हमारी जो पेन की रिफिल होती है, है ना, उससे करना है। ओके, लेकिन हमें क्या करना है, हमें एक और चीज लेनी है जो कि क्या है, कांच का ग्लास। उसको हम एज अ स्टैंड यूज करेंगे। कांच के ग्लास को रखेंगे, एक रिफिल को पॉलीथिन से रगड़ के क्या करेंगे, उसको आवेशित कर लेंगे, उसमें हम रख देंगे। ध्यान रखना है कि इनके जो आवेशित सिरे हैं वो किसी भी चीज से टच ना हो, ठीक है, नहीं तो आवेश क्या हो जाएगा, उस दूसरी चीज में स्थानांतरित हो सकता है। तो हमको किसी भी चीज से उसको टच नहीं करना, ना ही हमारे किसी बॉडी के पार्ट से टच होना चाहिए, ठीक है। अब हमने उसे आवेश, आवेशित किया पॉलीथीन से, कांच के ग्लास में उसे स्टैंड बना के हमने उसे रख दिया। दूसरी वाली को भी हम क्या करेंगे, दो रिफिल लेंगे, दूसरी वाली को भी हम पॉलीथीन पे रगड़ के क्या करेंगे, आवेशित करेंगे। अब जब हम इस वाली रिफिल को दूसरी वाली रिफिल के पास लेकर के जाएंगे तो हम क्या देखेंगे कि वो उसे अपनी तरफ खींचने की बजाय क्या कर रही है, प्रतिकर्षित कर रही है, दूर फेंक रही है, ठीक है। तो इन दो एग्जाम्पल, दो क्रियाकलाप के द्वारा हम इस चीज को समझ सकते हैं कि आवेश कैसे हैं, या तो प्रतिकर्षण होता है या फिर आकर्षण होता है। लेकिन जब आवेश कैसे होते हैं, समान होते हैं, तो वो एक दूसरे को क्या करते हैं, वो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। और जब यही आवेश असमान होते हैं, अलग-अलग होते हैं, तो क्या करते हैं, ये एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, ठीक है। आगे देखें, क्या गिलास में रखे रिफिल पर कोई प्रभाव पड़ता है? क्या ये दोनों रिफिल एक दूसरे को आकर्षित अथवा प्रतिकर्षित करते हैं? ठीक है, अब अगर मान लो हम क्या कर रहे हैं, हमने उसे प्लास्टिक से पॉलीथीन से दूसरी वाली रिफिल को नहीं रगड़ा, उसे आवेशित नहीं किया, तो क्या होगा, वहां पे आकर्षण होगा। और अगर हम सेम प्रक्रिया उसके साथ भी करेंगे तो वो क्या करेगा, प्रतिकर्षण करेगा। तो यहाँ पर देखो समान आवेशों के बीच anyon kriya हो रही है। ये रिफिल हम यहाँ पास लेकर के जा रहे हैं तो ये वाली क्या हो रही है, दूर जा रही है, क्योंकि दोनों में ही समान आवेश है। ठीक है, अब यहाँ पर देखोगे तो इस पे क्या है, इसको हमने ऊन से आवेशित किया था, इसको हमने पॉलीथीन से आवेशित किया था। हो सकता है दोनों के आवेश कैसे हों, अलग अलग हों। तो जब हम इसी आवेशित गुब्बारे को इसके पास लेकर के आते हैं तो ये क्या हो रहा है, ये इससे आकर्षित हो रही है, उसके पास जा रही है। तो यहाँ पर देखो विपरीत आवेश एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। ठीक है, आगे देखें, इस क्रियाकलाप में हम ऐसी आवेशित वस्तुओं को एक दूसरे के निकट लाए थे जो उसी पदार्थ से बनी थी। यदि भिन्न पदार्थों से बनी दो आवेशित वस्तुओं को एक दूसरे के निकट लाएं तो क्या होगा, आइए पता लगाते हैं। ठीक है, अब हम जानते हैं कि अभी तो क्या था, हम एक ही जैसे पदार्थ से बनी हुई वस्तुओं को आवेशित कर रहे थे और उनको निकट लेकर के जा रहे थे, पास लेकर के जा रहे थे, तो हो क्या रहा था, वहां पर तो प्रतिकर्षण हो रहा था। लेकिन अगर हम यही क्रियाकलाप को, इसी चीज को कुछ इस तरीके से करें कि एक पदार्थ कुछ दूसरा हो और दूसरा पदार्थ कुछ दूसरा हो, तब क्या होता है। तो देखो, अगर हम एक रिफिल को पहले की भांति रगड़कर धीरे से ग्लास में रखिए और इस रिफिल के निकट एक फूला हुआ आवेशित गुब्बारा लाइए और प्रेक्षण कीजिए। तो अभी मैंने समझाया कि अगर हम वस्तु को बदल देंगे तो विपरीत आवेश अगर होंगे तो क्या होगा, वहां पर हमें आकर्षण देखने को मिलेगा। ठीक है भाई, क्लियर है यहाँ तक? जल्दी से बताएं, क्लियर है नहीं है? बताओ, यहां तक क्लियर है? अब हम इसका सारांश देखते हैं प्रेक्षणों का। तो देखो, एक आवेशित गुब्बारे ने दूसरे आवेशित गुब्बारे को प्रतिकर्षित किया। ठीक है, ये क्या है, समान पदार्थ से बनी हुई चीजें थी, साथ ही इनमें क्या था, समान आवेश था। हमको क्या देखने को मिला, प्रतिकर्षण। ठीक है, फिर देखो आगे क्या बोल रहे हैं कि एक आवेशित रिफिल ने दूसरी आवेशित रिफिल को प्रतिकर्षित किया। अब इस जगह पे भी क्या है, समान वस्तु, ठीक है, साथ ही क्या है, समान आवेश।
दोनों को एक ही पदार्थ से हमने आवेशित किया ना, तो यहाँ पे भी हमने क्या देखा, यहाँ पर भी प्रतिकर्षण देखने को मिला। ठीक है, अब इसके बाद हम क्या देखते हैं, परंतु एक आवेशित गुब्बारे ने आवेशित रीफिल को आकर्षित किया। यहाँ पर अब क्या हो गया, तो यहाँ पर असमान वस्तुएं हैं और साथ ही असमान आवेश, ठीक है, आवेश भी कैसे हैं, असमान हैं। तो यहाँ पर अब जो हमें देखने को मिलेगा वो क्या है, यहाँ पर हमको आकर्षण देखने को मिलता है उन दोनों के बीच में। ठीक है, तो कुछ समझ आ रहा है इस चीज से आपको? जल्दी से बताओ भाई, कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताओ, है ना। चले आगे, चलो तो देखो अब हमें क्या पता चलता है कि इस चीजों, इस ये जो अभी हमने सारी क्रियाकलाप देखी, क्रियाकलाप को समझा, है ना, क्रियाकलाप के प्रेक्षण देखे, उसके सारांश देखे, तो इन सभी चीजों से क्या पता चलता है कि आवेश जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। एक होता है सजातीय और दूसरा होता है विजातीय। ठीक है, हमारे पास आवेश कितने हो गए भाई, हमने बोला था ना कि हम क्या देखेंगे, हम देखेंगे आवेशों के प्रकार। तो अगर हम बात करें आवेश के प्रकार, तो हमको क्या मिल जाता है कि आवेश के दो प्रकार होते हैं। ठीक है, एक प्रकार क्या है, सजातीय, और दूसरा प्रकार क्या है, विजातीय। ठीक है, अब ये सजातीय और विजातीय क्या है, तो चलो इसको भी देख लेते हैं। तो सजातीय विजातीय की बात करें तो सजातीय वो है जो क्या है, एक ही प्रकार के हैं, या हम ये कह सकते हैं समान आवेश। ठीक है, इनको हम क्या कहेंगे, इनको हम सजातीय आवेश कहेंगे। आ, तो सजातीय आवेश एक दूसरे को क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं। साथ में ये क्या करेंगे, ये प्रतिकर्षण करेंगे। रुको पहले इधर भी बता दें, ये क्या है, असमान आवेश है, भिन्न आवेश। ठीक है, तो इनमें हम क्या लिख लेंगे, भिन्न आवेश।
अब अगर भिन्न आवेश हैं तो क्या होगा, यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा प्रतिकर्षण, और वहीं अगर हम विजातीय में बात करें तो यहाँ पर हमको देखने को मिलेगा वस्तुओं के बीच में आकर्षण। ठीक है, तो यही बोल रहे हैं कि सजातीय जो एक ही प्रकार के हैं ये आवेश एक दूसरे को क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं, जबकि जो विजातीय हैं जो कि भिन्न प्रकार के होते हैं ये आवेश एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। ठीक है, क्लियर है। आगे देखो, मान्यता के अनुसार रेशम से रगड़ने पर कांच की छड़ के द्वारा अर्जित आवेश को धनावेश कहते हैं और अन्य प्रकार के आवेश को हम क्या कहते हैं, ऋणावेश कहते हैं। तो हम ये भी कह सकते हैं कि भाई आवेशों के जो प्रकार हैं वो क्या होते हैं, धनात्मक तथा ऋणात्मक। ठीक है, अब कैसे, अगर देखो सजातीय जो होंगे ये कैसे होंगे, ये धनात्मक और धनात्मक होंगे। जब आवेश कुछ इस प्रकार से हो, चाहे धनात्मक व धनात्मक या ऋणात्मक व ऋणात्मक, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर प्रतिकर्षण देखने को मिलेगा, क्योंकि दोनों वस्तुओं में आवेश कैसे दिखाई दे रहे हैं, समान आवेश दे, दिखाई दे रहे हैं। ये क्या है, सजातीय आवेश है। वहीं अगर हम यहाँ बात करें विजातीय आवेश में, तो यहाँ पर एक वस्तु में धन, एक में ऋण, और या फिर एक वस्तु में ऋण और एक वस्तु में धन आवेश हो सकता है। मतलब कि आवेश कैसे होने चाहिए, भिन्न भिन्न होने चाहिए। और जब आवेश भिन्न भिन्न होंगे तो वहां पर हमको क्या देखने को मिलेगा, हमको आकर्षण देखने को मिलेगा और ये विजातीय आवेश कहलाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर ये इस चीज को ये ऐसे ही बता रहे हैं कि जब हम रेशम से किसी कांच के रेश कांच की छड़ को क्या करेंगे, रगड़ेंगे, तो उसके द्वारा जो अर्जित आवेश है वो क्या कहलाएगा, वो धनावेश कहलाएगा। और जिस चीज से हम क्या करेंगे, उसको आकर्षित करेंगे, तो उस अन्य धातु पर, अन्य वस्तु पर कौन सा आवेश रहेगा, उस पर ऋणात्मक आवेश होगा। ठीक है, यहां तक क्लियर है। अब देखो, जब आवेशित कांच की छड़ को पॉलीथीन से रगड़े गए आवेशित प्लास्टिक स्ट्रॉ के निकट लाते हैं तो दोनों के बीच आकर्षण होता है, क्योंकि रेशम से तो धनावेश आ गया, और जब दूसरी वाली कांच की छड़ को हमने किससे रगड़ा, भाई पॉलीथीन से रगड़ा, तो उस पे कौन सा आवेश है, उस पे ऋणावेश है। तो यहाँ पर धनावेश है और इस वाले पे ऋणावेश है। ये दोनों आवेश कैसे हैं, दोनों ही अलग अलग हैं, भिन्न भिन्न प्रकार के हैं। और जब आवेश कैसे होते हैं, भिन्न प्रकार के होते हैं, तो वो एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। तो इस प्रकार से वहां पर क्या हो जाएगा, आकर्षण हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है। अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो फटाफट से जल्दी से लेंगे। ठीक है, फिर हम आगे चलते हैं। ओके, चलो अब देखो प्लास्टिक स्ट्रॉ पर ऋणावेश होना चाहिए, सही है, ठीक है। रगड़ने पर उत्पन्न विद्युत आवेश कैसा होता है? स्थैतिक होते हैं, वे स्वयं गति नहीं करते हैं, ठीक है। जब आवेश गति करते हैं तो विद्युत धारा बनती है। अब अभी अगर हम बात करें जैसे कि प्लास्टिक स्ट्रॉ पे कौन सा है, ऋणावेश है, ठीक है। अब ये जो हम रगड़ने पर क्या कर रहे हैं, उनमें आवेश उत्पन्न कर रहे हैं, तो ये आवेश कैसे हैं, ये स्थैतिक हैं, स्टेबल हैं, ये गति में नहीं है, ठीक है। ये उस चीज पर है लेकिन ये वहीं तक है, स्थैतिक हैं ये। अगर ये स्वयं गति करना शुरू कर दें, अगर आवेश क्या करेंगे, गति करने लगे, बढ़ने लग जाएं, तो ये किसमें, ये एक विद्युत धारा को बना देंगे, ठीक है। क्योंकि विद्युत धारा में क्या होता है, जो आवेश होते हैं वो क्या करते हैं, वो गति करते हैं, ठीक है। तो अगर ये आवेश गति करते हैं तो फिर ये क्या बनाएंगे, विद्युत धारा को बनाएंगे। परिपथ में प्रवाहित होने वाली वह विद्युत धारा जिससे बल्ब चमकता है अथवा तार गर्म हो जाता है और कुछ नहीं वरन आवेशों का प्रवाह ही है। तो विद्युत धारा, जो विद्युत परिपथ आपने पढ़ा था, विद्युत परिपथ के बारे में आपने जाना था, तो इस विद्युत परिपथ में ये जो आप देखते हो ना, ठीक है, ये जो विद्युत परिपथ आप लोग ऐसा देखते हो बना हुआ, तो ये जो विद्युत परिपथ है इसमें हो क्या रहा है, इसमें भाई आवेश जो है ना यही तो प्रवाहित हो रहे हैं, ये गति कर रहे हैं आवेश। इसीलिए तो जब यहाँ से हम क्या करते हैं, यहाँ से हम बटन चालू करते हैं, स्विच ऑन करते हैं, तो सेल से क्या होने लगती है, या जो भी उसका सोर्स है, जिस भी स्रोत से, विद्युत स्रोत से विद्युत धारा मिल रही है, वो सभी आवेश जो होते हैं वो क्या करने लग जाते हैं, गति करने लग जाते हैं। और जब वो गति करते हुए यहाँ पहुंचते हैं तो ये जो बल्ब होता है ये क्या हो जाता है, जलना शुरू कर देता है। तो यहाँ पर जो हो रहा है विद्युत परिपथ में, है ना, तो बल्ब का जलना है, तार गर्म होना, ट्यूबलाइट जलना, टीवी चलना, जितनी चीज़ें विद्युत धारा से रिलेटेड चीज़ें हैं, संबंधित चीज़ें हैं, इन सभी में क्या हो रहा है, आवेश प्रवाहित हो रहे हैं, ठीक है। तो समझ जाओ यहाँ पर क्या है, अभी आवेश स्थैतिक है, ठीक है। लेकिन अगर आवेश गति करने लग जाएंगे तो वो क्या बनाएंगे, विद्युत धारा बनाएंगे। और विद्युत धारा से क्या होता है, विद्युत धारा जो होती है वो विद्युत परिपथ में बहती है, ठीक, ओके। अब हमारे पास एक और क्रियाकलाप आती है जिसमें हम क्या समझेंगे, इसमें हम समझेंगे आवेश का स्थानांतरण यानी कि ट्रांसफर ऑफ चार्जेस, ठीक है। तो ये हमारे पार्ट की कौन सी फोर्थ नंबर की क्रियाकलाप है। इसमें करना क्या है, देखो पहले मुरब्बे की एक खाली बोतल लीजिए, बोतल के मुंह के आकार से कुछ बड़ा गत्ते का टुकड़ा लीजिए, इसमें एक छिद्र बनाइए जिसमें से धातु की पेपर क्लिप को घुसाया जा सके। ठीक है, अब चित्र में दर्शाए अनुसार पेपर क्लिप को खोलिए। एल्यूमिनियम की पन्नी की लगभग चार सेंटीमीटर इंटू एक सेंटीमीटर आकार की दो पट्टी को काटिए। चित्र में दर्शाए अनुसार इन्हें पेपर क्लिप पर लटकाइए। गत्ते के ढक्कन में पेपर क्लिप को इस प्रकार घुसाइए कि ये गत्ते के लंबवत रहे। रिफिल को आवेशित कीजिए तथा इसे पेपर क्लिप के सिरे से स्पर्श कराइए और प्रेक्षण कीजिए। अब देखो आपको एक क्या करना है, कांच की ऐसी शीशी ले लेनी है। ठीक है, हम धातु की शीशी क्यों नहीं ले रहे हैं भाई, धातु क्या होता है, धातु तो खुद क्या होता है, विद्युत धारा का सुचालक होता है, तो आवेश तो उसमें भी स्थानांतरित होना शुरू हो जाएंगे ना। तो गलती से अगर ये टच भी हो जाए तो इसमें आवेश स्थानांतरित नहीं हो, क्योंकि क्या है यहाँ पर कांच हमने लिया, कुचालक चीज लिया है। ठीक है, फिर हम क्या करेंगे, गत्ते का टुकड़ा ऊपर लेंगे, इसमें एक पेपर क्लिप को ऐसे फंसा देंगे और उसमें हम क्या करेंगे, जो एल्यूमिनियम है उसकी दो ऐसी पतली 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 पट्टियां काट लेंगे और उनको हम क्या करेंगे, इसमें ऐसे लटका देंगे। अब हम एक रिफिल को क्या करेंगे, आवेशित करेंगे और उस आवेशित रिफिल को ये जो पेपर क्लिप थी ना, इससे क्या कराएंगे, टच कराएंगे। ठीक है, अब यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा <coughs> कि ये जो रिफिल है ये तो आवेशित है, पर ये पेपर क्लिप तो आवेशित नहीं है, है ना। तो अब जब हम देखेंगे कि ये जब है ये आवेश हम इस पे टच कराएंगे तो ये आवेश इसमें से क्या करने लग जाएंगे, गति करते हुए वो नीचे पहुंच जाएंगे पेपर क्लिप के माध्यम से। और फिर यहाँ पर एल्यूमिनियम की जो पट्टियां हैं, एल्यूमिनियम भी क्या होता है भाई, धातु होती है, है ना। उसकी अगर हमने धातु की पट्टियां ली हुई हैं तो वो भी क्या हो जाएंगी, वो भी आवेशित हो जाएंगी, है ना, क्योंकि आवेश क्या है, स्थानांतरण हो रहा है ना, उसका ट्रांसफर हो रहा है। हमने यहाँ पे टच किया तो इसमें जो आवेश था वो आवेश इस पे आ गया और अब वो आवेश धीरे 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 गति करके कहाँ आगे बढ़ रहा है, आगे बढ़ेगा, यहाँ तक पहुंचेगा तो वो इनमें भी तो आ जाएगा। अब इसमें जो आवेश है वो क्या है, एक ही प्रकार का आवेश है। मान लेते हैं, सपोज कर लीजिए, इमेजिन कर लीजिए कि हम मान लेते हैं कि यहाँ पर क्या है, धनावेश है। ठीक है, अब ये बताओ ये जो धनावेश है ये क्या है, देखो ये कुछ इस तरह से धनावेश इस पे जाएगा, इस पूरे पेपर क्लिप पे, और इस पे भी धनावेश, इस पे भी धनावेश। ठीक है, दोनों में धनावेश ही जाएगा ना, ऋणावेश जाने के तो कोई चांस ही अभी नहीं दिख रहे हैं। धन आवेश जो इस पे था वो स्थानांतरित होकर के इन दोनों पे आ गया। अब अगर इन दोनों एल्यूमिनियम की पट्टी पे धन आवेश है, एक ही प्रकार का आवेश है, समान आवेश है, तो आप बताओ वहां पे क्या होगा, कौन सी ऐसी प्रक्रिया होगी, क्या प्रेक्षण देखने को मिलेंगे आपको, फटाफट से बताओ भाई। इससे पहले हमने अभी समझ लिया है ना, आवेश के प्रकार में सारी चीजें समझ ली हैं, तो अब जल्दी से आप आंसर कर सकते हो कि अगर दोनों आवेश समान है तो क्या होगा वहां पर, चलो एक और चीज आपकी हेल्प कर देती हूँ, मैं आपको दो ऑप्शन जैसे दे देती हूँ कि वहां पर बताओ आकर्षण होगा या फिर क्या देखने को मिलेगा, प्रतिकर्षण देखने को मिलेगा। फटाफट से बताओ क्या होगा। तो क्या होगा? बिल्कुल बिल्कुल प्रोसेस कर रहा है क्या दिमाग, इतनी जल्दी भूल जाते हैं हम। तो क्या हो जाएगा भाई, समान आवेश हैं, सिंपल सी चीज है। यहाँ पर हमको क्या देखने को मिलेगा, प्रतिकर्षण देखने को मिलेगा। मतलब कि वो दोनों पट्टियां एक दूसरे से क्या होंगी, दूर जाएंगी, पास नहीं आएंगी। आकर्षण तो हो ही नहीं रहा, प्रतिकर्षण हो रहा है। और जब प्रतिकर्षण होगा तो वो दोनों क्या होंगी, एक दूसरे से दूर जाएंगी। ठीक है, क्या पन्नी की पट्टियों पर कोई प्रभाव पड़ता है? क्या ये एक दूसरे को प्रतिकर्षित करती हैं या फिर आकर्षित करती हैं? आप पेपर क्लिप के सिरे से अन्य आवेशित वस्तुओं को स्पर्श कराइए। क्या हर बार पन्नी की पट्टियां समान रूप से व्यवहार करती हैं? क्या इस उपकरण का उपयोग यह पहचान करने के लिए कर सकते हैं कि कोई वस्तु आवेशित है अथवा नहीं? क्या आप ये स्पष्ट कर सकते हैं कि पन्नी को पन्नी की पट्टियां एक दूसरे को क्यों प्रतिकर्षित करती है? भाई प्रतिकर्षित तो क्यों कर रही है? क्योंकि उस पर एक ही प्रकार का आवेश कार्य कर रहा है, जिसकी वजह से वो क्या कर रही है, एक दूसरे को प्रतिकर्षित कर रही है। फिर एक और चीज इन्होंने पूछी कि क्या हम इस उपकरण का उपयोग ये पहचान करने के लिए कर सकते हैं कि कोई वस्तु आवेशित है या फिर नहीं है? तो बिल्कुल हम कर सकते हैं। इससे हमें क्या पता चल रहा है भाई, आवेश का क्या हो रहा है, वहां पे स्थानांतरण देखने को मिल रहा है। तो इससे हमें पता चल सकता है उन पत्तियों की गति की वजह से वो अगर पास आ रही हैं, दूर जा रही हैं, आकर्षण प्रतिकर्षण कर रही हैं, तो इससे हमें पता चल सकता है कि जिस भी चीज़ को हम उससे क्या करा रहे हैं, टच करा रहे हैं, वो चीज़ आवेशित है या फिर नहीं है। ठीक है, तो इस उपकरण का प्रयोग हम बिल्कुल कर सकते हैं। आगे देखें, चलो अब इससे क्या निकल के आता है भाई, सार है ना, क्या समझ आया? तो देखो एल्यूमिनियम की जो पन्नी की पट्टियां हैं वो पेपर क्लिप से होते हुए आवेशित रिफिल से आवेश प्राप्त करती है। याद रहे कि धातुएं जो होती हैं वो विद्युत की क्या होती हैं, अच्छी चालक होती हैं। यह हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि सुचालक क्या, अच्छे चालक क्या होते हैं, हीन चालक क्या होते हैं। ये दो शब्दों का प्रयोग हम करते हैं और हमने ये बहुत अच्छे से समझ लिया था कि क्या कौन कौन सी चीज़ें जो होती हैं वो अच्छी चालक होती हैं और कौन कौन सी ऐसी वस्तुएं होती हैं जो हीन चालक होती हैं। ठीक है, अब देखो समान आवेश वाली पट्टियां एक दूसरे को क्या करेंगी, प्रतिकर्षित करती हैं और क्या हो जाती हैं, फैल जाती हैं, एक दूसरे से दूर हो जाती हैं। इस प्रकार की युक्ति का उपयोग यह परीक्षण करने के लिए किया जा सकता है कि कोई वस्तु आवेशित है या फिर नहीं है। तो हम यही वाली युक्ति का प्रयोग करके क्या पता लगा सकते हैं कि कोई भी वस्तु जो है वो उसमें आवेश है नहीं है, वो आवेशित है या फिर नहीं है, ये सारी चीज़ों का पता हम लगा सकते हैं। और अगर हम इस युक्ति की बात करें तो इस युक्ति को हम क्या कहते हैं, इस युक्ति को हम विद्युतदर्शी कहते हैं। मतलब कि इसके द्वारा हम पता लगा रहे हैं कि कोई वस्तु में आवेश है या फिर नहीं है।
ठीक है, इसे भाई याद रखना है शब्द को, क्या है? विद्युतदर्शी, याद रखना है। ठीक है, विद्युत आवेश को किसी आवेशित वस्तु से अन्य वस्तुओं में धात्विक चालक के द्वारा भेजा जा सकता है। अब अगर हमें किसी वस्तु को, को किसी और वस्तु, मतलब किसी विद्युत आवेश को किसी आवेशित वस्तु से अन्य वस्तु में, मतलब अगर कोई, जैसे अभी रिफिल क्या थी, आवेशित थी, और उससे हमको क्या करना है, किसी अन्य वस्तु में हमें उस आवेश को भेजना है, उसका स्थानांतरण करना है, तो हम उसे क्या धात्विक चालक के द्वारा भेजा जा सकता है। जैसे कि पेपर की क्लिप जो थी वो धातु की बनी हुई थी, जिसके द्वारा जो आवेश थे वो क्या हो गए थे, स्थानांतरित हो गए थे। ठीक है, आगे देखें, पेपर क्लिप के सिरे को धीरे धीरे हाथ से स्पर्श करें। ऐसा करते ही आप पन्नी की पट्टियों में एक परिवर्तन देखेंगे। अब आप जैसे ही उस पेपर क्लिप को अपने हाथों से छुएंगे तो क्या होगा, आपको देखने को मिलेगा कि अब जो वो पन्नी की पट्टियां हैं, एल्यूमिनियम की पन्नी की पट्टियां हैं, अब उनमें आपको थोड़ा सा परिवर्तन देखने को मिलेगा। अभी वो जो दूर दूर थी वो धीरे धीरे क्या हो रही हैं, अपनी वापस से पूर्व स्थिति में आ रही हैं, तो वे अपनी मूल स्थिति में वापस आ जाती हैं। पन्नी की पट्टियों को आवेशित करने तथा पेपर क्लिप को स्पर्श करने की क्रिया को दोहराइए। अब बार बार पन्नी की पट्टियों को फिर से आवेशित करो, फिर से अपने हाथ से उस पेपर क्लिप को टच करो और फिर से उन दोनों के मूवमेंट जो गतियां हो रही हैं उनको देखो कि जैसे ही आवेशित करते हैं तो वो दूर हो जाती हैं और जैसे ही हम हाथ से पेपर क्लिप को टच करते हैं तो वो वापस से अपनी पहले वाली स्थिति में आ जाती है। आकर्षण नहीं होगा, ठीक है, ये मत लिख देना कि भाई पहले प्रतिकर्षण हो रहा है और जैसे ही हमने पेपर क्लिप को हाथ से टच किया तो वहां पे क्या होने लग गया, आकर्षण होने लगा। ये तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। वो अपनी मूल स्थिति में आती है, मतलब पहले वाली पूर्व स्थिति में, है ना, जैसे वो पहले थी। फिर उसके बाद देखो, आप हाथ से पेपर क्लिप को स्पर्श करते हैं, पन्नी की पट्टियां सिमट जाती हैं। वापस से जब आप करते हो तो वो वापस से क्या होती है, सिमट जाएंगी, वापस अपनी मूल स्थिति पे आ जाती हैं। ठीक है, तो ये हमको देखने को मिल रहा है। अब ऐसा क्यों हो रहा है, तो देखो इसका कारण ये है कि स्पर्श करने पर पन्नी की पट्टियों का आवेश जो है वो हमारे शरीर से हो करके पृथ्वी में चला जाता है। तब हम कहते हैं कि पन्नी की पट्टियां क्या हो गई, आवेशित हो गई। अब भाई देखो, एक बार हमने ये भी पढ़ा था कि हमारा जो शरीर है ना वो भी क्या करता है, आवेश को अपने में से जाने देता है। ठीक है, आवेश को प्रवाहित करता है। तो जब हम पेपर क्लिप को टच करते हैं तो वो सारे आवेश हमारे शरीर से स्थानांतरित होते हैं, क्योंकि हमारा डायरेक्ट कनेक्शन कहाँ होता है, पृथ्वी से होता है, अर्थ से, जमीन से होता है। तो वो जितने आवेश होते हैं वो हमारे शरीर से होते हुए कहाँ चले जाते हैं, जमीन पे चले जाते हैं। और इससे क्या होता है कि जो एल्यूमिनियम की पन्नियां थी वो वापस से क्या हो जाती हैं, अनावेशित हो जाती हैं। पहले वो क्या थी, आवेशित थी, अब वो क्या हो जा रही हैं, अनावेशित हो जा रही हैं। ठीक है, तो देखो किसी आवेशित वस्तु से आवेश को पृथ्वी में भेजने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, भूसंपर्कण कहा जाता है। अब ये जो स्थिति है ना, कौन सी वाली स्थिति, कोई भी आवेशित वस्तु से आवेश को कहां पर भेजना, पृथ्वी पर भेजना, तो इस प्रक्रिया को हम क्या कहेंगे, भूसंपर्कण या फिर अर्थिंग कहेंगे। ठीक है, क्लियर है भाई यहाँ तक? जल्दी से बताओ फटाफट, क्लियर है? बताओ क्लियर है कि नहीं? समझ आया अर्थिंग क्या, अर्थिंग क्या है और भूसंपर्कण क्या है? ये इस पे क्वेश्चन आ जाएंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। ठीक, आगे देखें, एक नोट दिया हुआ है हमको, और ये नोट क्या दिया है कि विद्युत धारा के किसी भी कारण से लीक होने से उत्पन्न विद्युत आघात से हमें बचाने के लिए भवनों में भूसंपर्कण की व्यवस्था की जाती है। अब ये शब्द जो है ना भूसंपर्कण, इतना शुद्ध हिंदी तो देखो कोई यूज नहीं करता आज के टाइम पे, पर ये कह सकती हूँ कि आपने अर्थिंग शब्द जरूर सुना होगा, है ना, कि अर्थिंग क्या होती है। तो आप लोगों ने देखा होगा आपके घर में भी जो बिजली वगैरह के का, काम है, जितने भी क्या बोलते हैं, या आपके विद्युत धारा के जितने भी काम हैं, ये सारे जो होंगे इन सब में अर्थिंग की गई होगी, है ना। आपने ये शब्द कई बार इलेक्ट्रीशियन के मुंह से भी सुना होगा, तो वो जिनने भी सुना है भाई बताएंगे। तो क्या होता है कि और जो बड़े-बड़े भवन होते हैं, बड़ी-बड़ी जगह होती हैं जहाँ पर भाई बहुत सारा बिजली से रिलेटेड काम रहता है, तो वहाँ पर क्या है, जो विद्युत आघात है ये सब चीज़ों से बचाने के लिए, अब क्या है, विद्युत धारा अगर कभी-कभी लीक हो जाती है तो भाई विद्युत आघात, करंट वगैरह ना लगे, ऐसी चीज़ें ना हो, तो वहाँ पे क्या कर दी जाती है, अर्थिंग कर दी जाती है। मतलब कि उन तारों को सीधा किससे जोड़ दिया जाता है, उन्हें पृथ्वी से जोड़ दिया जाता है, धरती से जोड़ दिया जाता है, जिसकी वजह से वो सारे आवेश कहाँ चले जाते हैं, नीचे चले जाते हैं, और हमको क्या करंट लगने जैसी चीज़ें नहीं देखने को मिलती हैं। ठीक है, तो इस तरह की व्यवस्था बड़े-बड़े भवनों में की जाती है। ठीक, तो भूसंपर्कण समझ आ गया भाई, बताओ जल्दी से, आवेश का स्थानांतरण समझ आ गया सबको, किस प्रकार से आवेश का स्थानांतरण होता है, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। और इसी के साथ हमारे इस चैप्टर के दो टॉपिक यहाँ पर क्या हो जाते हैं, कंप्लीट हो जाते हैं। हमने काफ़ी डिटेल में हर एक क्रियाकलाप को बहुत अच्छे से समझ करके कंप्लीट कर लिया है और उम्मीद है कि आपके दोनों टॉपिक काफ़ी अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। जो भी डाउट, दिक्कत, परेशानी है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। वैसे तो I am sure कि आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ आ गई होंगी। अब हम इसके आगे के जो टॉपिक्स हैं उनको देखेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। तो आगे आने वाली सभी क्लासेस के लिए और इसी तरह के और अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन के साथ। मैग्नेट ब्रेन्स है इंडिया का number 100% free online education platform. अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसी के साथ हमारे पास है आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज जो कि यहाँ स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहे हैं। जैसे कि बात करें CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और ये सभी टॉप कोर्सेज आपको मिलते हैं हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, इंग्लिश और हिंदी दोनों ही मीडियम में। साथ ही इन कोर्सेज के लिए आपको किसी तरह का कोई पेमेंट नहीं करना पड़ता, कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लेना होता, क्योंकि ये सभी कोर्सेज आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं 100% फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आप हमसे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से भी जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर और टेलीग्राम पर भी। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।